हेलो फ्रेंज गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब स्वादत है आपका हमाये चैनल अतायन संकर ब्लॉग में सबसे पहले तो सौरी क्योंकि कुछ दिनों से ब्लॉग आनी रहा था और में तब्यत होई खराफ थी और उसके बाद मैं यहां माय के आ गई हूँ तो अकेले में हस्बन से ब्लॉग बननी रहा था मतलब हलाकी ब्लॉग वही बना दे थे पर उन्होंने कहा कि जब तुम नहीं होती हो तो व्लॉग बना नानी का मन नहीं करता है तो अभी मैं यहीं से आप लोग बनाओंगी और आज जन्वास्ट मी है तो आप सभी को हैपी जन्रमास्ट मी और मैं हमारे यहां गाव में मतलब यहां है चोटा सा एक कहरी मंदिर तो वहाँ पर होता है जन्मास्टमी enc aan kो आप सभी ओ दिखांगी कि यहां पर जन्मास्टमी कहती होती है और मैं जब तर मायगाय मेरह हूँगी तब तक तो तुम्हें यही से ब्लॉग बनाओंगी और यहीपर डालूगी तो आप लोग को देखने के लिए मिलेगा, मैं आप लोग को अपना मायका भी दिखाऊंगी, तो बने रहेगा हमाय साथ ब्लॉग में, और यूँकि आज मौसम भी बहुत खराफ है, साथ बारिश होने वाली है, और मिलेंगे हम लोग साम को, और मैं आप लोग को वहां का ब् मिलते हैं, देखिए फ्रेंस, मंदीर पहुँच चुके हैं, और ये देखिए मंदीर के अंदर राधा किश्म की मूर्ती है, और बहुत जादा भीर है, मतलब हम जब भी यहां पर जितने बार भी आए हैं, सब में से इस बार ही इलम को लग रहा है कि जादा भीर है, और कंदीर के उपर में हैं, जो लोग पूजा की हुई है, जो पुआस रखी है, वो लोग यहां पर हैं, और नीचे भी देखिए, बहुत जादा भीर है, एक निट में दिखा रही हैं आप सब को, देखिए वहां से लेकर, ये सामने दिख रहा है, पर बहुत दूर से भीर है, और ये भाईया देखिए, सब को आरती दे रहे हैं, क्योंकि पूजा लगभग खतम हो गया है, और देखिए, बहुत जादा भीर है, हमारे यहां ऐसे ही होता है, ये गाँ है, तो सिंपल तरीके से ही पूजा होती है, यहां पर फिर भी इस पार बहुत जादा भीर है, और यह देखिए मंदीर है पर लाइट अच्छा नहीं है इसी वज़े से मैं अच्छा से दिखाने पारी हूं आप लोग को पर ये अच्छा है अदेखें पूजा करने के लिए हो गया है ना तो सब और हुर साल यहां पर भोग में खीर मिलता है और और से दूड में दूज और चावल कहीं से खीर बनता है और मतलब देखिये हम सामने से दिखाते है आप लोग को यह देखिये बहुत बढ़ा पतीला में बनाया हुआ है और जितने लोग खीर ले लिए हैं अब घर चलते हैं वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किजिएगा